इंगे फ्लैफी बर्ड गेम पिक्टो ब्लोक्स निए गों चूसे प्राइट यहापर मैं सुट करूंगा बर्ड यह वाला बर्ड लोंगा टूबी को मैं डिलेट कर दूंगा अगें गों चूसे स्प्राइट यहाँ पे यहाँ पे एक ब्रेश का इकान है उस पे क्लिक करना है यहाँ से मैं एक लंबा ग्रीन कलर का रेक्टेंगल रोग करना और यहाँ से मैं कॉपी करना और पेस करना यहाँ पे यहाँ पे यहाँ और इसके मैं यहाँ एक्स में कर दूंगा जीरो भाए मैं मैं कर दूंगा जीरो नहीं यहाँ पर मैं रख दूंगा यहवे आण यापर मैं बोसमें पेट की लिए करोंगा यापर योंगा गोने वैन्स और पी लिए-ग welcomed गोने कोंन्ट्रोल और तेक फारेए-और ब्लाक गुं आइन variables यहां पर मैं powerful बनाँगा पहले मैं my variable पर click कर करांगा और यहां से इसे delete कर दो और यहां पर make variable पर click करना है यहां से नहीं now variable का नम दाँगा' yb और फॉर इस प्राइट अली रखूंगा इसे में गोई मोश्यों और टेक्चेंग वाई बाई गोई वाई बाई गोई वाई वी और है नी चुलंगा चैंग वाई वी बाई यहां पर मैटाप दोंगा माईनस पोईंट एट यह पर टाप करूंगा माईनस पोईंट सेवन दन करना है मैंसे दुपिकेत करूंगा प्लिक करके रखना है और दुपिकेत और यह सब ब्लक को हटा दोंगा मैं गोई नी चुन्रोल और टेक इस दन गोई गोई नी चुन्रोल और गोई नी चुन्रोल और टेक्ट वाई वी यह पर मैटाप करूंगा नाइए और अब यहां वें ग्रीन फ्लैग के उपर वाई ब्लक के उपर मैंना है अब मैं हमारा प्रोग्राम रन करूंगा तो यह अच्छी से जंप कर रहा है मगर इसकी size कुछ बड़ी है तो इसपर double click करना और pencil पर यह उपर एक board है यहां पर इसपर double click करना और यहां से pencil पर हम यहां पर size को मैं करूंगा 50 मैं इसकी size को कर दूंगा को 60 और अब मैं हमारा प्रोग्राम में करूंगा तो हमारा बोर अच्छा से फ्लैप जंप कर रहा है मगर हम अगर ऐसे ही स्क्रीन को टच करते रहें तो वो डायरेक्ली उपर जाता है हमें वो ऐसा नहीं चाहिए तो इसके लिए अगर हम फोरी हमेशे क्लिक करके रखें तो वो एक बार जंप होना चाहिए और अगले बार नहीं तो गोइन कंट्रोल्स और यहां नीचे जाना है और लेना है वेट अंटिल गोइन सेंसिंग और टेक माउस जान अब हम अगर हम अमारा प्रोग्राम रेंड करते हैं तो यह रहा अच्छे से काम कर रहा है यह फिर हम यह माउस जान की जगह अपारो भी नहीं सकते हैं यहां पर हम लेंगे और इसके पहले इसमें गोइन सेंसिंग और टेक की अपारो की अपारो प्रेस्ट और यहां पर लेना है माउस डाउन और यहां पर इससे डुप्लिके करना है और यहां अब हम हमारो प्रोग्राम होंगे अगर मैं कि अपारो प्रेस्ट करता हूं तो भी यह जंप होता है तो अब हम हमारे पाइप में जाएंगे यह पर लेंगे वें ग्रीन फ्लाइक ले गोइन लोक्स और टेक हाइड गोइन कंट्रोल और टेक फॉरेवर ब्लाग और नीचे जाना है और यहना है प्रेस्ट लोन अप मैसेल यहां उसके उपर लेना है और यहां से रिस्पान होते हैं तो इसे यहां पर लग जाना है और फिर गोईन मोशंस और टेक गोटो और अप लोंगा फोरेवर ब्लाग यहां लोंगा यहां चंग एक सब्सक्राइब गोईन अपरेवर क्ते लोन खुए बोड सांस किक राइब टो टो यह जोंगां आप ब्लाग पान्साय व्यूंग लोंगां आपार टूंगां तो टेक प्यांडों एब्लाग ब्लाग रूंगां अश्छार्ट टो यहां चांट रिस्पां वेट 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 वन सेकेंड और गॉन आपरेटर जिन टेक्पिक रैंडम वन टू ओ वन टू थृ यहाँ पर रिटाती में हैं अब मैं प्रोग्राम रून करूंगा और यहाँ पर मैं पुना स्टाटर क्लोन में मैं रुखूंगा गुए लोक्स टेक्पिक शो अब मैं हमारा प्रोग्राम रून करूंगा तो यह वहें आट गया है यहाँ पर मैं परेवर चेंग एक्स बाइ माइनस टेन अब मैं हमारा प्रोग्राम रून करूंगा तो यह ठीक से आ रहा है तो मैं हमारे पाइल को मैं पाइले डिलीट करूंगा मैं इससे अच्छा पाइल बनांगा यहाँ पर एक बटन है यहाँ पर यहाँ पर यहां फिर हम बैक जाएंगे और यहां से इस पर क्लिक करेंगे यहां से ब्रेश पर क्लिक करना है हमें यहां पर क्लिक करना है उस पर हैं यहां पर मैं यहां पर मैं एक बड़ा सा रेक्टाइंगल बनाओंगा और यहांसे मैंसे select करूँगा और बड़ा बड़ा करते हैं और मैंसे copy करूँगा और paste करूँगा यहांपर और इससे यहां यहांपर मैंसे वैंड गिरिम फ्लाइग ले go in looks and take hide go in controls and take forever block और नीचे जाना है और यहांसे लेना create clone of myself और उपर जाना है लेना wait one second go in operators and take pick random 1, 2, यहांपर मैं type करूँगा 3 go in controls यहां पर लूँगा मैं when I start as a clone go in locks and take show यह यहां से आना चाहिए तो हम इसे यहां ले जाएंगे go in motions and take go to और यहां पर लूँगा for go in controls and take forever block go in motions और नीचे जाना है और लेना है change x by change x by यहां पर मैं type करूँगा minus 10 तो अब यह काम कर रहा है और मैं अब जाँगा हमारे board में यहां पर दूँगा if go in control and take if go in sensing and take touching यहां से में सेलेट करूँगा sprite 1 और यहां पर मैं go in control and take stopper तो अब यह काम कर रहा है अगर यह touch कर जाता है तो stop and sub stop यहां हमारा प्रोग्राम हो चुका है so bye